Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Matrix Hair Care Routine की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। अगर आपने Smoothening करवाई है, Keratin करवाई है, Rebonding करवाई है, तो ये वाली वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़, आज मैं जो प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो Matrix के प्रोडक्ट है, Matrix Opticare smooth straight shampoo and Matrix का ही मैं कंडीशनर यूज़ करूँगी। इसी से आज मैं हेयर वॉश करूँगी। रिव्यू प्लस डेमो दोनों मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस शैम्पू का प्राइस थ्री फोर्टी फाइव रुपीज़ है, three hundred forty five rupees and two hundred M L हमें इसकी क्वान्टिटी मिल रही है। बट मैंने इसे लोकल मार्केट स्टोर से जस्ट थ्री हंड्रेड रुपीज़ में बाय किया। बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है, प्रोफेशनल शैम्पू है और आज मैं इसके साथ कंडीशनर का यूज़ करूँगी। इसका price two hundred seventy five rupees है, नाइन्टी एट ग्राम हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। तो गाइज़, मैंने अपने बालों पर Smoothening करवाई हुई है। मुझे Smoothening करवाए छः से सात महीने हो चुके हैं, सात आठ महीने लगभग मुझे हो चुके हैं। तो अगर आपने भी Smoothening, Keratin या Rebonding करवाई है तो आपको प्रोफेशनल प्रोडक्ट का यूज़ करना चाहिए। Matrix के प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, इससे आपके बाल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेंगे, हेल्दी रहेंगे, हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपको बिल्कुल भी नहीं होगी। ये वाला शैम्पू बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इतना अच्छा लेदर करता है। अगर आपने ऑयलिंग अपने बालों पर ज़्यादा नहीं की हुई है तो जस्ट एक वॉश से ही आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसकी कितनी क्वांटिटी ली है। सबसे पहले मैंने अपने हाथों पर शैम्पू को अच्छी तरह से रब किया है, फिर मैंने अपने पूरी स्कैल्प एंड लेंथ पर इसे अप्लाई किया है। इसके बाद आपको अच्छी तरह से मसाज करनी है। आप चाहें तो शैम्पू को पानी में घोलकर भी यूज़ कर सकते हैं। ईज़िली लोकल मार्केट स्टोर से या फिर ऑनलाइन भी आप ये वाला शैम्पू बाय कर सकते हैं। इसकी पूरी रेंज आप बाय कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे रिजल्ट है। अगर आप वैसे भी अपने बालों की अच्छी Care करना चाहते हैं, आपने Smoothening Keratin नहीं करवाई फिर भी आप अपने बालों की बहुत अच्छी Care करना चाहते हैं तो आप ये वाला शैम्पू ज़रूर try करके देखिए। इसकी पूरी किट, इसकी पूरी रेंज आप try करके देखिए, आपको बहुत ही अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पर वीडियो की स्पीड थोड़ी सी तेज़ की हुई है, तो मैं अच्छी तरह से मसाज कर रही हूँ। लेंथ पर, स्कैल्प पर अच्छी तरह से मैं मसाज कर रही हूँ। इसके बाद मुझे कंडीशनर का यूज़ करना है। आप इसका मास्क भी try करके देखिए, बहुत ही अच्छा वाला इसका मास्क है। ऑनलाइन तो आपको और भी अच्छे ऑफर्स पर Matrix, Matrix के सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे।
तो देखिए अच्छी तरह से सारे बालों पर मैंने मसाज की है। इसके बाद मैं पानी डाल रही हूँ अपने बालों पर। जस्ट शैम्पू का यूज़ करने से ही आपके बाल इतनी ज़्यादा सॉफ्ट सिल्की हो जाएंगे। जब हम Keratin वगैरह करवाते हैं या फिर Smoothening करवाते हैं तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाते हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम हमें होने लग जाती है। तो ऐसे में आपको प्रोफेशनल प्रोडक्ट का ही यूज़ करना चाहिए, आपको थोड़ी बहुत ऑयलिंग भी करनी चाहिए अपने बालों पर। तो देखिए जस्ट हेयर वॉश से ही मेरे बाल कितने ज़्यादा सुंदर हो गए हैं। मुझे Smoothening करवाए तो सात आठ महीने हो चुके हैं। तो आप भी अगर अपने बालों की अच्छी Care करना चाहते हैं, लॉन्ग टाइम तक आप चाहते हैं कि आपके बाल बिल्कुल स्ट्रेट रहें, तो आपको ये वाले प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए जिसका आपके बालों पर कोई नुकसान ना हो और आपके बाल बिल्कुल स्ट्रेट रहें, स्ट्रॉन्ग रहें, हेल्दी रहें। तो देखिए हेयर वॉश मैंने कर लिया है, अब मुझे कंडीशनर का यूज़ करना है। इसका कंडीशनर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेदर अच्छा करता है, क्वांटिटी हमें अच्छी मिल रही है। मतलब ये दोनों चीज़ें मेरी दो महीने यूज़ हो जाती हैं अगर मैं हफ्ते में दो बार भी इसका यूज़ करती हूँ। तो देखिए इतनी मैंने इसकी क्वांटिटी ली है। अच्छी तरह से सबसे पहले मैं अपने हाथों पर इसे रब कर रही हूँ और सबसे पहले मैं इसे लेंथ से स्टार्ट करूँगी। सारा कंडीशनर मुझे लेंथ पर लगाना है, जितनी भी अमाउंट आपके हाथों में बच जाती है वो आपको स्कैल्प पर लगाना है, वो वाला कंडीशनर। सबसे पहले आपको इसे लेंथ पर लगाना है, बालों को स्ट्रेच कर कर के कंडीशनर को अच्छी तरह से लगाना है। कम से कम दो मिनट के लिए आपको इसकी मसाज करनी है, बालों को स्ट्रेच करना है ताकि सारे बालों पर कंडीशनर अच्छी तरह से लग जाए। इसके बाद दो मिनट के लिए आप इसे ऐसे ही छोड़ दें अपने बालों को और उसके बाद आप पानी डालें अपने बालों पर। कंडीशनर लगाने के बाद हमें किसी भी शैम्पू का यूज़ नहीं करना, जस्ट पानी अपने बालों में डालना है। तो आप देख सकते हैं कि मैं बालों को स्ट्रेच कर कर के कंडीशनर लगा रही हूँ ताकि सारे बालों पर कंडीशनर अच्छी तरह से लग जाए। कंडीशनर से आपके बाल बिल्कुल स्मूथ, सिल्की, सॉफ्ट हो जाएंगे, आपके बाल आपके हाथों से तिलकते जाएंगे। इसका जो मास्क है वो भी बहुत अच्छा है, वो आप मंथ में दो या तीन बार उसका यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं Smoothening करवाने के बाद तो आपको ये वाले प्रोडक्ट ज़रूर यूज़ करने चाहिए। तो देखिए कंडीशनर लगाने के बाद आप मेरे बालों, बाल देख सकते हैं कि बाल कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। अगर आप Smoothening करवाने के बाद स्टार्टिंग से ही ये वाले प्रोडक्ट यूज़ करेंगे ना तो आपके बालों को कुछ भी नहीं होगा, आपके बाल ड्राई नहीं होंगे, हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपको नहीं होगी।
काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल भी है, बहुत ज़्यादा महंगे प्रोडक्ट नहीं हैं। ऑनलाइन तो आपको और भी अच्छे डिस्काउंट पर ये वाले प्रोडक्ट सारे मिल जाएंगे। तो देखिए कंडीशनर लगाने के बाद अब मैं अच्छी तरह से अपने बालों पर पानी डाल रही हूँ ताकि सारा कंडीशनर बालों में से निकल जाए। इसके बाद आपको बहुत ज़्यादा टावल ड्राइंग नहीं करनी है। टावल ड्राइंग करने से हमारे बाल वीक हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं। आपको नेचुरली अपने बालों को एयर ड्राई होने देना है। तो गाइज़ जब आपके बाल 50% ड्राई एंड 50% वेट हो तब आपको सीरम का यूज़ करना है। सीरम का यूज़ भी आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से कर रही हूँ। कोई सा भी आप सीरम यूज़ कर सकते हैं। सीरम बस आपको लगाना है बालों पर, लेंथ से स्टार्ट करना है और जो अमाउंट बच जाती है हाथों पर उसे आपको स्कैल्प पर लगाना है। आप देख सकते हैं कि मैं सीरम का यूज़ किस तरह से कर रही हूँ। अच्छी तरह से सारे बालों पर फिंगर्स की हेल्प से सीरम, ताकि सारे बालों पर अच्छी तरह से लग जाए। कॉम्बिंग आपको अच्छी तरह से अपने बालों पर करनी है। बालों को ज़्यादा कानों के पीछे नहीं रखना है। बालों को ज़्यादा टाइट आपको बांध कर नहीं रखना है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी जो Smoothening है वो लंबे टाइम तक चलेगी। आपके बाल लंबे टाइम तक बिल्कुल स्मूथ, सिल्की, सॉफ्ट, स्ट्रेट रहेंगे। तो देखिए मैं अपने बालों पर कॉम्बिंग कर रही हूँ और आप मेरे बाल देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल होती है, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो इसके बाद आपको अपने बालों को नेचुरली एयर ड्राई होने देना है। किसी भी ड्रायर का यूज़ आपको नहीं करना है। अगर आपको कहीं बहुत जल्दी जाना है तो आप ड्रायर का यूज़ कर सकते हैं। वैसे आपको अपने बालों को नेचुरली एयर ड्राई होने देना है। बालों पर टावल ड्राइंग बहुत ज़्यादा नहीं करनी है। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। तब तक के लिए thank you, bye.